Hello friends, how are you? I think all are fine. So बहुत सारे डाउट थे आपके माइंड में, वो सारे डाउट इस वीडियो को देखने के बाद क्लियर हो जाएँगे, क्योंकि कई सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे कि मैम बताना ज़रूर बताना। तो जो टीचर्स था जिससे कांटेक्ट हो पाया है, जो ई हमारे स्कूल में परमानेंट लगे हुए हैं, ठीक है। तो जो बच्चे ये पूछ रहे थे कि मैम परमानेंट अभी लगे हैं, पहले भी, तो पहले भी जो है जो जो गवर्नमेंट, जैसे अब जिससे हमारा कांटेक्ट हो पाया गुजरात गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है, जहाँ पर हमारा डीवी हुआ था उसी सर से कांटेक्ट हो पाया था, तो उन्होंने बताया कि वो परमानेंट लगे हुए हैं, वो गुजरात गवर्नमेंट की तरफ से लगे हुए हैं, ठीक है। तो जो जो इन्फॉर्मेशन उनके उन्होंने हमारे साथ शेयर की वो हम आपके साथ शेयर करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के यही कमेंट आ रहे थे कि मैम क्या कुछ अवेलेबल हो पाएगा, क्या टाइमिंग रहती है, क्या खाने का रहता है, ठीक है, क्या क्वार्टर्स की सिस्टम है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपकी जो बच्चों की टाइमिंग है वही टाइमिंग रहती है जो यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल की टाइमिंग है, यानी कि नाइन टू थ्री थर्टी, ठीक है। बाकी ये स्कूल के एरिए के ऊपर डिपेंड करता है, वैसे स्कूल की टाइमिंग आपकी सेम ही रहती है। उसके बाद रही बात आपकी खाने की कि मैम क्या खाना बच्चों को अवेलेबल होता है या फिर टीचर्स को भी अवेलेबल होता है या फिर फैमिली को ही अवेलेबल होता है। तो देखो, खाने की एन ई एस टी की तरफ से कोई नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं है, यानी कि जो आपको फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है आगे से उसमें कुछ इस चीज़ के बारे में बताया नहीं गया है। लेकिन अगर हाँ वही बात है, बच्चों के लिए बन रहा है तो अगर प्रिंसिपल अलो कर देती है तो, क्योंकि कई सारे ऐसे हैं जो कि सिंगल रहते हैं, भाई हस्बैंड कहीं और जॉब करते हैं, वाइफ कहीं और लगी हुई है या फिर अनमेरिड है, तो यही होता है कि अकेले के लिए क्या खाना बनाए। तो वहाँ पर टीचर्स के ऊपर डिपेंड है कि भाई आपको अगर प्रिंसिपल अलो कर देता है आप वहाँ पे खाना खा सकते हो। वैसे ये कोई फैसिलिटी वहाँ पर आपको नहीं मिल रही है, ठीक है। लेकिन यही है मोस्टली टीचर्स जो है, क्योंकि स्टूडेंट्स के स्टूडेंट्स को फूड अवेलेबल होता है तो टीचर्स भी वहीं पर अपना लंच कर लेते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे क्योंकि यही पूछ रहे थे कि मैं फिर खाने का, क्योंकि अलग से एक आपका चार्जेस सैलरी से काटा जाएगा, तो क्योंकि एन ई एस टी ये प्रोवाइड नहीं करवा रही है तो कोई चार्जेस वगैरह इसका नहीं कटता है आपका, ठीक है। उसके बाद रही बात आपकी कि मैं जो क्वार्टर फैसिलिटी है वो टू बी एच के मिलेगा, थ्री बी एच के मिलेगा। तो जो टीचर्स वहाँ पे जॉब करते हैं तो उन्होंने बताया कि अभी तक हमें ऐसी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं हुई है। जो क्वार्टर्स है वो मिले हुए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है उसमें किचन भी नहीं है फ़िलहाल, सिर्फ और सिर्फ वन रूम सेट हमें मिला हुआ है। लेकिन हाँ, आ, जो नई ज्वाइनिंग हो रही है उनके लिए नए बिल्डिंग तैयार की जा रही है। तो शायद कहीं ना कहीं इसी इसी वजह से लेट हो रहा है या पता नहीं, इसका तो पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई, लेकिन यही था कि मैम बनाए ज़रूर जा रही हैं, ठीक है? क्योंकि नई नई बिल्डिंगें तैयार की जा रही हैं, क्योंकि जो नॉन फंक्शनल थे उनमें भी काम चल रहा है। और हाँ ये भी बात सामने आई कि अभी तक बहुत ही कम स्टूडेंट्स जो है उसमें एडमिशन है, लेकिन जल्द ही नए एडमिशन लेंगे तो देखते हैं कि किस क्लास तक आते हैं। फ़िलहाल जिस स्कूल में बात हो पाई उसमें यही सिस्टम चल रहा था कि मैम जो सिक्स्थ में थे वो सेवन्थ में आ गए हैं। सिक्स्थ में नए एडमिशन आ गए तो सेवन्थ में मतलब वहाँ पर अभी तक एट्थ क्लास में, उस स्कूल में अभी तक एट्थ क्लास में ही जो है एडमिशन हो पाए हैं, ठीक है। और बच्चे भी एज एन एवरेज ही हैं क्यों, क्योंकि वही बात है, ये तो सभी को पता है भाई। देखो इस सिचुएशन से, क्योंकि अभी तक इस पर इतना ध्यान नहीं दिया गया था, एसटी कैंडिडेट्स को भी आगे लेके आया जाए, इस जनजाति के ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया गया था, लेकिन नरेंद्र सिंह मोदी ने इसके ऊपर इतना ध्यान दिया है ताकि इसको, इनको भी, इन बच्चों को भी ऊपर लाया जा सके और इनका भी भविष्य जो है जो अंधकार में था उसको प्रकाश में या उनकी जो लाइफ है उसको भी थोड़ा सा इम्प्रूव किया जा सके, ठीक है। और उसी में जो ये नए टीचर्स हैं ये उनकी हेल्प करेंगे। और हाँ, बहुत सारे स्कूल अभी जिसमें पूरी ट्वेल्थ तक क्लास नहीं हुई है, इसी वजह से यही जो है कन्फ्यूजन चल रही है। अब जैसे एक बच्चे का मैसेज आया था कि मैम राजस्थान में तो किसी भी स्कूल में कॉमर्स नहीं है, ठीक है। और जिस सर से हमारा कांटेक्ट हो पाया उन्होंने भी यही बात बताई थी कि भी हमारे यहाँ पर तो अभी तक नाइन्थ के बच्चों के एडमिशन हुए हैं, ठीक है। आगे देखते हैं भाई, कुछ कुछ स्कूल्स हैं ऐसे जिनमें कि बहुत ही ज़्यादा संख्या में बच्चे हैं, क्योंकि इसी टाइप से वैकेंसी निकाली गई है, क्योंकि हमारे जो सब्जेक्ट की थी उनकी वन फोर्टी वैकेंसी थी, ठीक है। और 400 से ज़्यादा स्कूल जो है ओपन किए गए हैं, तो जाहिर सी बात है उन स्कूलों में भेजा जाएगा जिनमें बच्चे होंगे। लेकिन यही है कि कुल मिला के यही इंफॉर्मेशन मिल रही है कि बच्चों की संख्या अभी कम है, ठीक है। लेकिन वही है कि जैसे जैसे तीन फेजेज में जो बताई गई है कि भी तीन फेजेज में जॉब निकलेंगी, वैकेंसी जाएंगी, टीचर्स जाएंगे, सीधी सी बात है तभी बच्चों के एडमिशन हो पाएंगे, क्योंकि अगर किसी स्कूल में टीचर्स ही नहीं है तो बच्चे कहाँ से आएंगे। ये भी बात एक मानने की है कि भाई स्टूडेंट्स की संख्या कम क्यों है, क्यों क्योंकि वहाँ पे टीचर्स ही नहीं थे। अब हम किसी स्कूल में जाएंगे, अगर हमें साइंस के या फिर कॉमर्स के या फिर आर्ट के किसी भी सब्जेक्ट के लगा लो, अगर टीचर नहीं मिलेंगे तो बच्चे एडमिशन कैसे लेंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस बात को हम देख रहे हैं कि शायद इसी वजह से बच्चे कम हो, ठीक है। बाकी जब वहाँ पे जाएंगे तभी पता चलेगा कि क्या कुछ सिस्टम है।
और हाँ, स्कूल की रही बात, जो स्कूल है वो काफ़ी गाँव से काफ़ी दूरी पर है, लेकिन ये नहीं है कि स्कूल से टीचर्स को बाहर नहीं निकलने दिया जाता। जी नहीं, आप अपने वर्क के लिए, बाहर के वर्क के लिए आप बाहर निकल सकते हो। जो स्कूल का टाइमिंग है, देखो सीधी सी बात है, स्कूल के टाइमिंग में तो आप, क्योंकि ये तो आपका जॉब का टाइमिंग है, लेकिन जो बाद का टाइम है वो आप अपना जो आपका दिल करे, जो आप चाहते हो करना, वो कर सकते हो। और रही बच्चों की पढ़ाई की बात, क्योंकि बहुत सारे बच्चे यही पूछ रहे थे कि मैं बच्चों की पढ़ाई के लिए, तो बच्चों की पढ़ाई के लिए ऐसा नहीं है कि भाई कोई सिस्टम ही नहीं होगा, कोई वहाँ पर आसपास जो भी स्कूल है बस फैसिलिटी अवेलेबल कर, करवाई जाएगी स्कूलों की तरफ से, वो तो हमेशा होती ही है। तो कहीं बाहर भी आप एडमिशन ले सकते हो, और अगर आप उसी स्कूल में करवाना चाहते हो तो अगर प्रिंसिपल की परमिशन मिल जाती है तो आप उसी स्कूल में एडमिशन भी करवा सकते हो। लेकिन बात रहती है ये कि भाई वहाँ पर क्योंकि सिक्स क्लास से स्टार्ट है स्कूल, तो छोटे जो बच्चे हैं वन टू फिफ्थ क्लास, उनके लिए तो बाहर से ही जो है आपको एडमिशन करवाना होगा। तो जो जो मेरी बात हो पाई वो यही हो पाई। और उसके साथ साथ पोस्टिंग की जब हमने पूछा कि आ, सर पोस्टिंग का क्या कुछ है, क्या जिनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जहाँ पे हुआ है वहीं पर उनको पोस्टिंग दी जाएगी, तो उन्होंने बताया कि ऐसा कुछ सिस्टम अभी तक अवेलेबल नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, अभी पोस्टिंग आपकी कहीं पे भी दी जा सकती है। ये सिर्फ और सिर्फ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कमेटी बनाई गई थी, और क्योंकि जो एन में पहले लगे हुए हैं उन्होंने केस भी कर रखा है, तो एन ने वहाँ पर यही बात जो है हमारे सामने आई गई आई थी कि पहले आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा लो, उसके बाद की जो प्रोसेस होगी वो फिर देखते हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, ये कंप्लीट है, ये ज़रूर है कि भर्ती तो कंप्लीट होके रहेगी, क्योंकि नरेंद्र सिंह मोदी ने जो है लोकसभा में अनाउंस कर दिया है, मीडिया के सामने ये बात आ चुकी है। और उसके साथ साथ इतनी बड़ी भर्ती एकदम से ऐसे नहीं हो सकता कि भाई स्टे लग जाए या फिर इसको कैंसिल कर दिया जाए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मन में यही डाउट है कि मैम कैंसिल तो नहीं हो जाएगी। नहीं, कैंसिल तो होगी नहीं, हंड्रेड परसेंट श्योर है आपकी ज्वाइनिंग करवाई जाएगी। लेकिन हाँ, एरिए का कंफर्म नहीं है कि भाई किस एरिए में ज्वाइनिंग करवाई जाएगी। और जो जो इन्फॉर्मेशन मिली मुझे, मैंने वो आपके साथ शेयर की। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हमने कहा था कि भाई सर एक वीडियो छोटी सी बना के भेजना अपने स्कूल की, तो जैसे ही सर भेजेंगे आपके साथ वो भी शेयर की जाएगी, क्योंकि बहुत सारे मन में यही डाउट रहता है। लेकिन हाँ, बिल्डिंगें सारी नई की नई बनाई गई हैं। क्यों? क्योंकि अभी तक नॉन फंक्शनल स्कूल थे, 102 स्कूल ही शायद फंक्शन में थे, लेकिन अब 400 कर दिया गया है। तो सीधी सी बात है, उनको चलाने की जिम्मेवारी आपके ऊपर है। देखते हैं क्या कुछ फैसिलिटी प्रोवाइड होती, क्योंकि जितनी फैसिलिटी मिलेगी उसी के बेस पर टीचर्स भी जो है ग्रो करेगा, ठीक है। तो बच्चे आएँगे तो सीधी सी बात है, अपने आप ही इन्वायरमेंट अच्छा होता चला जाएगा और सब कुछ पॉजिटिव लेके चलिएगा। जो नेगेटिव बातें आती हैं उनको माइंड से निकाल दीजिएगा, बी पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव ही न्यूज़ मिलेगी, ठीक है। घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही जो भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी पोस्टिंग रिगार्डिंग या फिर आपके मन में जो भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, क्यों क्योंकि अभी हम अब हमारे कॉन्टैक्ट में ही एम के स्कूल आ चुके हैं। तो जो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है वो उन्हीं से कंफर्म करके आप तक पहुंचाई जाती है, ताकि कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना पहुंचाई जाए। क्योंकि यहाँ पर हमारे हरियाणा में कोई ई एम आर एस स्कूल नहीं है, जिससे कि मन में बहुत ज़्यादा डाउट था कि क्या होगा, कैसा सिस्टम है, क्या कुछ है। लेकिन वही है जो ई एम आर स्कूल में जॉब करते हैं काफ़ी अच्छे से वही इन बातों को बता पाते हैं, ठीक है। तो जो जो बातें मुझे मिली, जो जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली वो मैंने आपके साथ शेयर की और ये सब कुछ पॉसिबल हो पाया है ये हमारे स्कूल के टीचर्स की वजह से। So thank you so much Rajesh sir ji जिन्होंने इन्फॉर्मेशन दी। उसके बाद वो और हाँ, जो हमारे साथ डीवी पे गए हुए थे उनको पता भी होगा, राजेश सर जो हमारे कमेटी गुजरात में कमेटी के मेंबर थे, उन्हीं का कमेंट आया था कि मैम आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हमने ही किया था, और उस कमेंट के बिहाफ पे ही उनके उन तक कांटेक्ट हो पाया है। So thank you so much. और वहाँ के कमेटी के मेंबर बहुत ही अच्छे थे, अगर किसी को याद हो तो बताना भाई, ठीक है। So thank you so much. अगर कोई मिस्टेक हो गई हो तो उसके लिए सॉरी, और अगर आपका कोई भी सजेशन है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you again.